Hello and welcome back to my YouTube channel. तो अभी पीछे खड़ी है अपनी R15M, इसका मैं अभी Review दूंगा। ये चल चुकी है bike 850 kilometres और मैं बताऊंगा कि bike mileage कैसे दे रही है, bike कितनी टॉप स्पीड गई है और अभी bike की क्या condition.
And
and also bike के 1000 किलोमीटर पूरे हो जाएंगे पहले तो मैं bike की सर्विसिंग कराऊंगा, तो उस वीडियो को भी देखने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को और मेरे बाकी वीडियोस को भी देखिए और उन्हें भी लाइक शेयर करिए, ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही ढेर सारी वीडियोज़ लाता रहूँ और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ भी लाता हूँ। तो आप मेरे चैनल में जाके उसको चेकआउट कर सकते हैं। Thank you.
पहले मैं आप लोग को एक क्विक वॉक अराउंड अपने bike का दिखा दूं। ये रही इसकी साइड प्रोफाइल। Bike क्या लगती है, जिधर से भी देखो बस देखने का ही मन करता है। और इसको कहीं पर भी खड़ा करो तो बस देखना ही रहता है कि सब कोई कोई ना कोई छूता रहता है, बस डर वही लगा रहता है। तो it's time to turn on the beast. क्या आवाज़ है। तो देख सकते हैं आप bike 850 kilometre चल चुकी है और bike की जो एवरेज है वो दिखा रही है 2.7 लीटर पर 100 किलोमीटर। तो अगर इसको कैलकुलेट करेंगे ना तो वो आएगा अराउंड 35 से 40 के, के किलोमीटर पर लीटर की एवरेज दे रहा है, ठीक है। और bike मेरी जाती है 150 प्लस। तो कोई कुछ भी कहे कि R15 v4 या M B S six model है या फिर उसकी टॉप स्पीड पावर कम हो गई है, मैं तो नहीं मानता, क्योंकि bike का टॉर्क बड़ा है और bike में वेट भी रिडक्शन हुआ है, तो उसकी वजह से ये bike इतनी हाई स्पीड चली जाती है। और जहाँ तक रही bike की कंडीशन, तो इसमें कोई मुझे नाराज़गी नहीं है, मैं bike से बहुत खुश हूँ। इसके सब इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल सब पार्ट्स काम कर रहे हैं, जैसे इलेक्ट्रिकल में लाइट्स वगैरह हो गया, मैकेनिकल में ब्रेक्स, और मैं bike से बहुत खुश हूँ। तो ठीक है, अब वीडियो को एंड करते हैं और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि नए वीडियोस आप लोग देख सकें। एक चीज़ मुझे और कहनी थी कि bike में हीटिंग इशू नहीं होती है और इसके एबीएस में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। traction control भी अपना सही काम करता है। वैसे मैं traction control ऑफ करके चलाता हूँ क्योंकि वो पावर काटता है तो मज़ा नहीं आता, इसलिए traction control ऑफ करके ही चलाना मुझे अच्छा लगता है। और bike में जैसे मैंने कहा हीटिंग प्रॉब्लम नहीं होती है।